वेल्कम दोस्तों एक पर फीर से सवगत है आपने यूट्यूब चनल ट्रेवल वित्मी में मैं आपका डोर्स डाक्टर मानिक और दोस्तों यह हम आज फीर से आएं अपने बगार में जहां पर हमने लगाया था टामाटर और बैगान और मिर्ची की ग्राप्टेट फसल दो कि इडियो में मैंने आपके दिखाया था कि किस तरह से हमने राप्टिंग पौधा लगाया हुआ था और यही आज ग्रो करके अपना फल देना सुरू हो गया है देखिए दोस्तों हमारा फसल को आप आगे देखते हैं किस तरह से है दोस्तों मैं आपको इधर टामाटर के फि है अगर एक जगह गिना जाए तो एक दो तीन चार पांथ छे साथ आट नौ दस मतलब एमान के चलिए कि एक पौधे में लगभग सो टमाटर फले हुए हैं तो दोस्तों देखिए किस तरह से बहतरीन है यह पौधे हमने खुछ से ग्राटिंग से तयार किये हुए थे और क परियोग नहीं किया है हमारे जो गोबर खाद और कुछ-कुछ फर्टिलाइजर उसका यूज किया हुआ था बाकि हम सिचाई ही कर रहे हैं कभी ज्यादा खाद का हमने यूज नहीं किया है तो चलिए दोस्तों मैं आपको दिखाता हूं कि इसकी ग्रोट की तरह से हुई है इसकी हर पौधे की उचाई 3-4 फिट तक मुचा है जो कि दोस्तों नौर्मल पौधे से काफी ज्यादा बड़ा है और यह तो हमारा पहला पहला प्षल है इसके अलावा भी फूल और आते जा रहे हैं आप नदिक से देख सकते हैं फल तो हैं यह साथ और पूल आते जा रह और हम जैसे फिल्ड में आगे बढ़ते हैं तो मैं आपको एक चीज और दिखाना जाहूंगा दोस्तों कि हमने इस ग्राफ्टेट पौधे के बीच में एक नॉर्मल पौधा लगा हुआ था जो जिसका क्या हम आपको दिखा रहे हैं आप देखिए इस ग्राफ्टेट पौध य Yakिन नashod इसको देखें इसमें ग्राफ्टिंग कहा जगह नहीं अम्हारल पौधा ही नормल रूड से घ्रोग किया हुआ है तो दोस्तों किसान भज्यों हम आपको दिखाने के लिए हमने एं नॉर्मल पौधा भी लगाया हुँआ था तो दो दिख सकता है कि एक नॉर्मल पौदे के लिए लन को दिखा रहा हैं कि तरह से हैं आप देखेजिया सकते हैं टो देखेए ग। इसने रहीं सकता है और दोस्टो वि lle राफिट मेट सकता है यहां पर आप हैं की दोकिखिआ हुए सबुआंज लुक्तर ना और उपर में अपना ग्राप्टेड टमाटर लगा हुए है तो दोस्तों यह है काफी बहतरीन है काफी अच्छा है और किशान भाईयों मैं तो हमेशा आपको यही बोलना चाहूंगा कि हमेशा ही हमेशा ग्राप्टेड पौधे का यूज कीजिए ताकि आप अधिक का यह कर चुका है जब से लगा हुए है उसके बाद से मैं आपको दिखाता हूं कि बैंगन किस तरह से मेरे फिल में एक एक पोधे में लगा हुआ है और सब चलिए दोस्तों यह रहा है दोस्तों मेरा बैगान के फेल पिछले बार तो काफी छोटा था आपको में दिखाया था आप देख सकते हैं किस तरह से इसमें फल लगे हुए है दोस्तों मैं पर टीजादा बेट हमने बनाया नहीं है इसके बाब जूद क्यिं AIDS by इस मेना धाइस है जोस्तों इसके बाप जिन रदे दो मिल्ट टकी तुड़ाई कर रहा हूं आज भी मैंने कम से कम ढूटS haben गुल कौड मिलें कितुड़ाह की हुए है अगर एक पॉजह में आप को मैं फम स्छाल जी खाऊ तो दोस्तों चलिए मैं आपको एक पॉझे को मैं अच्छे तरह से दिखा रहा हूं किस तरह से आप देखे रहे हैं किस तरह से फल लगे हुए हैं चारे फल काफी हेल्डी है ना इसमें कोई छेदक है या कुछ है कुछ भी नहीं लगा है फल की इस यह तो दोस्तों देखे काफी बड़ा है यह आपको 200 ग्राम तक फल चला जाएगा और देखे किस तरह से इसमें फल लगे हुए हैं बेंगन के बहुत बहतरीन है दोस्तों और देखिए तो दोस्तों हम हमें परती दिन इसे धाई क्विंटल का उत्पादन मिल रहा है जो अभी कंटिन्यू चार महिने तक जाएगा इसमें कोई कामी होन सब्सक्राइब में लगभग हमने 20 पौधे लगा हैं उससे जादा नहीं है 20 ही है और इसके बाप यूद में काफी अच्छा इस पातन है और दोस्तों हमां आप देख सकते हैं कि सरसीट फूल की बात की जाए तो आप देखिए कितने बहतरीन है और इसमें काफी अच्छे फूल आ रहे हुए हैं एक एक तहनी में आगर आप देखा जाए तो कम से कम 10 फूल हैं देख सकते हैं आप पॉलिंठों के तूरंथी फल बना लेंगे तो दोस्तों इसका रिजल्ट काफी अच्छा है कि क्या बोलना चाहिए दोस्तों हम पहले भी बता चुके हैं कि बीना अच्छा उत्पादन आ रहा है मैंने सुरू में ही बस गोबर खाद का परियोग किया था और कुछ बहुत फटिलाजर डाले हुए थे उसके बाद मैं कंडिनी बस पानी सही इसके सिचाई कर रहा हुए है इसकी हाइट की बात की जाए तो देखे मेरे कमर तक आ रहा है को की ज़िए रियलिस्टिक वीडियो दिखा रहा हूं कि वजन के जर्दे सारी तूट जा रहे हैं इसने फवन रहे है आप देख लोच ने देख है तो कि जा रहे हैं दोस्तों के जवन देख सकते हैं हमारा उत्पादन के तना बहतरीन हुए और अगर ठल की बात की जाए करके दिखा रहा हूं देखे इसमें फल की बात की जाए तो एक-एक फल को वेट करके देख सकते हैं काफी बहतरीन फल है एक फल आपको 200 ग्राम तक चला जाएगा इतना वजन आ रहा है इसमें तो दोस्तों है हमारा फिल फिजेट और देखे दोस्तों यहां पर भी और कितना फल आए हैं देख सकते हैं इसका वजन तो आप काफी कंपरेजन कर सकते हैं किस तरह से मेरे हाथ से कंपरेजन कीजिए आप किसका कितना बड़ा है फल दोसे कंटिन्यू टुड़ाई के बाब जूद भी हमारे फिल में अभी भी एक क्विंटल निकलेगा में मार्केट में म हमारे साथ इस तरह से बने रहे और दोस्तों किसान भाईयों आपको भी ग्राप्रेट पोधे की जरूद है तो हमें डिरेक्टली कॉंटेक्ट कर सकते हैं मैं आपको अपना डिस्क्रिप्शन नीचे दे दूँगा और अगर करना ही है हमें क्योंकि आप आप अगर अधिक शtechnisch हैं तो आपको जरूरी ए का अधिकिया हमँदन करboys कते हैँ देखिए और देखिए हमें जिरूर करते हैं और देखिए उस्कैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि हम इससे मोटिवेशन मिलता है और हर बार हम आपके लिए एक नया वीडियो लेके आते हैं तो भाईयों मैं हूं डॉक्टर मानिक आपके साथ ट्रेवल विद्मी में और आज आप ट्रेवल कर रहे हैं मेरे खुद के बगान में जहां पर मैंने अपना खुद का ग्राप्टिंग किया हुआ पौधा लगा हुए है तो दोस्तों आपको भी अगर चाहिए जरूरत है तो हमें ड्रेक्टली कॉंट्रेक्ट करें नए वीडियो में हम आपको दूसरे जगा लेके चलेंगे तब तक के लिए बाई और मेरे नए वीडियो का वेट की कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए